क्या आप भी एक रनर्स हो, तैयारी कर रहे हो कोई भी कंपटीशन की, रनिंग की या फिर भर्ती की 1600 मीटर की, तो आप कहीं ना कहीं ऐसी गलतियां करते हो जो आपको भारी पड़ती है आपके रनिंग के दौरान। तो ये जो स्पॉट है सबसे ज़्यादा मजबूत होना चाहिए आपका रनिंग करते समय। अगर ये वीक है तो आपको पेन आएगा रनिंग करते टाइम। शुरुआत में बहुत सारे खिलाड़ी जो बिगनिंग workout स्टार्ट करते हैं तो ज़्यादा लोड दे देते हैं रनिंग पर या फिर ऐसे कुछ workout पर जिनको उनके कारण ये कमज़ोर रहते हैं, इसमें दर्द होने लग जाता है। तो कुछ ऐसी एक्सरसाइज मैं आपको बताऊंगा जो आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आपके फुट के लिए।
running स्टेप खोलना इतना भी कठिन नहीं है दोस्तों, स्मूथली होगी। एक ही तरह के कदम से आप सेम स्टेप से लंबी दूरी तक भाग सकेंगे।
आपके जो जो बॉटम जो शूज़ पहनते हैं आप वो वाले हिस्से के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
ये स्टेप फॉलो करिए।
इससे आपकी रनिंग स्ट्रांग होगी, आपका जो फुट होगा वो स्ट्रांग होगा तो आपको इंजरी भी नहीं आएगी। तो ये जो एक्सरसाइज दे रखी है जंपिंग एक्सरसाइज, अपने workout में इंक्लूड करिए। कोई से भी आप वीक में दो दिन ले सकते हैं, कोई सा भी वर्क आप करते हैं रनिंग के पहले या बाद में। इससे क्या होगा, आपका जो एंकल है, आपका जो फुट है वो स्ट्रॉन्ग होगा। जिसी को बहुत सारे खिलाड़ियों को एंकल स्ट्रेन और फुट स्ट्रेन होता है, पंजे में भी दर्द होता है, आपका जो जॉइंट रहता है एंकल का उसमें दर्द होता है। तो उसके लिए ये एक्सरसाइज बेस्ट है। आपका जो फुट जो है वो स्ट्रॉन्ग होगा, आपके जो रोटेशन है मूवमेंट का वो भी सही होगा। रनिंग का जो आप जब भी रनिंग करते हैं सबसे ज़्यादा फोर्स जनरेट हमारे फुट से ही होता है, आपके जो पंजे में दर्द होता है वो इसके इसके अलावा जो अगर आपको सिन पेन हो रहा है, सिन स्प्लिंट अगर ज़्यादा होता है तो इसको नहीं करना है, लेकिन सिन स्प्लिंट को रोकने के लिए आपके बोन को स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये रनिंग कम करें, रनिंग के अलावा एक्सरसाइज को ज़्यादा अपने workout में इंक्लूड करें तो आपकी परफॉर्मेंस रनिंग की ज़्यादा बढ़ेगी। अगर आप रनिंग पर ज़्यादा जोर दोगे तो आपके कहीं ना कहीं नी में पेन आएगा, आपके फुट में पेन आएगा, आपको वहाँ पर दिक्कत आ सकती है रनिंग करने में। एक्सरसाइज करने से हमारी मसल्स और बोन में स्ट्रेंथ आती है, तो हम जब रनिंग करते हैं वो उसमें दिक्कत नहीं आएगी, आपको इंजरीज नहीं आएगी, आपकी परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी। बहुत सारे बच्चे रहते हैं जो रनिंग के पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा भागते रहते हैं, तो उनके मसल्स ओवर हो जाते हैं, टीयर हो जाते हैं, मसल टीयर हो के चांसेस बढ़ जाते हैं, बोन रप्चर के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि उनमें स्ट्रेंथ नहीं है, इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, मोबिलिटी नहीं है। बहुत सारी चीज़ें जो रहती है वो उनको कमज़ोर कर देती है, उनके बोन और मसल्स के, फिर वो इंजरी आ जाती है, वो हाथ पे सर पर हाथ रखकर फिर बैठ जाते हैं, वो कुछ भी नहीं कर पाते। तो दोस्तों कोई सा भी इवेंट कर रहे हो आप, 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर, 800 मीटर या 1600 मीटर की भर्ती की तैयारी कर रहे हो, जंपिंग एक्सरसाइज या फिर जो भी स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज है कोई से भी मसल्स की अपने workout में इंक्लूड करिए। स्ट्रेंथ आएगी मसल्स में तो आपका रनिंग का परफॉर्मेंस अपने आप इंप्रूव होगा, मसल्स में भी आपकी बॉडी अब टाइट भी नहीं होगी, रनिंग की इंजरी से भी बचोगे, आपकी रनिंग की स्पीड भी बढ़ेगी। तो ये सारी एक्सरसाइज वीक में दो बार जरूर करें। एक्सरसाइज का जो दे रखा है फॉर्म, आपको कुछ नहीं कर रहा है, आपको सामने जो दिख रही है चीजें वैसे ही करना है। हर एक्सरसाइज को एक से दो मिनट के ड्यूरेशन पर करें। ये टिप्स आप फॉलो करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। जय हिंद, जय भारत।